नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। डिस्को डांसर भारत की पहली फिल्म थी जिसने 100 करोड़ रुपए का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था। यह आंकड़ा देखकर फिल्म के लीड एक्टर मिथुन चक्रवर्ती भी चौंक गए थे। मिथुन को विश्वास ही नहीं हुआ कि उनकी फिल्म ने इतने पैसे कमाए हैं। मिथुन ने कहा कि आज के वक्त में 100 करोड़ कमाने वाली फिल्में फ्लॉप मानी जा रही हैं। कुछ वक्त पहले तक 50 से 55 करोड़ रुपए का कलेक्शन करने वाली फिल्में हिट मानी जाती थी, हालांकि अब ऐसा नहीं है। बता दें कि फिल्म डिस्को डांसर 1982 में रिलीज हुई थी। इसने भारत से ज़्यादा ओवरसीज़ में कलेक्शन किया था। सोवियत यूनियन और मिडिल ईस्ट देशों में फिल्म काफ़ी पॉपुलर हुई थी। मिथुन चक्रवर्ती ने एक इंटरव्यू में बताया, अगर फिल्में किसी एरिया में 3 से 5 करोड़ का business करती हैं तो उसे ब्लॉकबस्टर माना जाता है। सभी टेरिटरी के नंबर्स जोड़ लिए जाए तो यह आंकड़ा 50 से 55 करोड़ तक पहुंच जाता है, जो कि काफ़ी शानदार हुआ करता था। हालांकि आज के वक्त में देखें तो 100 करोड़ रुपए भी कमाकर फिल्मों को हिट का टैग नहीं मिलता। इन आंकड़ों को देखकर फिल्म मेकर्स उतने खुश नहीं होते। डिस्को डांसर के बाद मिथुन चक्रवर्ती रातों रात स्टार बन गए थे। आने वाले कुछ सालों में मिथुन सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते गए। 1990 में मिथुन की एक साथ 17 फिल्में रिलीज हुई थी, जिनमें इलाका, मुजरिम, प्रेम प्रतिज्ञा, लड़ाई, गुरु और 20 साल बाद जैसी फिल्में शामिल है। एक साल में सबसे ज़्यादा फिल्म करने वाले बॉलीवुड एक्टर होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड मिथुन के पास है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।